हेलो गाइज मेरा नाम है हिमानसू और आप देख रहे हैं रेसल एलर्ट सो गाइज इस है कि एलमेशन चैंबर पेपर व्यू के जिस मैच के लिए फैन सबसे ज़्यादा एक्साइटेड है वो है रोमेड रेंज वर्सेज गोल्ड बर्ग का युनिवर्सल चैंपरसिप का मैच बिकाज इन दोनें काफी कुछ का है अपने स्मैक डाउन के प्रोमो सेग्मेंट में साथ साथ ये मैच दो साल पहले होने वाला था बट अब जब इस मैच को होने में एक हफते से भी कम का टाइम बचा है तो फैन से ही जानना चाहते है कि आखिरकार इस मैच में होने क्या वाला है और आज की इस वीडियो में यही बात करने वाला हूँ कि हमें क्या कुछ देखने को मिलने वाला है रोमेड रेंज वर्सेज गोल गोल्ड बर्ग के साथ जहाँ पर गोल्ड बर्ग ने बैश टेस से एंट्री लिए अपनी पायरो वेगरा के साथ और रोमर डिटेंस एंड उनके बीच माइक में बात वी एंड गैस ये प्रोमोर सेग्मेंट जादा बड़ा नहीं चला बठा मुरी बात ये कि ये दोनों एक् सेमी जेन एंड सिंस के ना का मुरा के बीच हमें इंट्रकॉंटीनिंटल चैंपियों चैंपियन जेमी उसो को इसके बाद नेच्च्च हमें देखने को मिलता है ड्र्यू मैकेंटर मेट केप मॉस एंड हैपी कॉर्बिन का एक प्रोमो सेग्मेंट जिसके बाद नेक्स्च यानि कि इनके मैच को हाइप करने के लिए डवो डवली इने कुछ क्लिप वैग रहा है दिखाया होगा इसके बाद मेरी वेट में देखने को मिलता है Contract Signing Ronda Rousey और नयोमी वर्सेस Sonia Devil और Solid Flair के मैच का जो कि इस SmackDown में ओफिशल वा तो इस Contract Signing को होश्ट करे थे Adam Pierce और दोनों टीमों की बीच वर्स एक्षेंज होते हैं तब तक जब तक Ronda Rousey टैटल थ्रियो कर देती है Solid Flair पर और जब Solid Flair पर अटैक करने आ रहे थी तो Ronda Rousey ने उन्हें टेबल पर स्लैम कर दिया पर नयोमी ने एक किक जड़ गिया Sonia Devil को और दोनों टेविल को और दोनों टैटल किया तो गाईज यही कुछ हमें देखने को मिला नेक्ष्ट स्मैक डाउन में और नेक्ष्ट विक का स्मैक डाउन तो है ने संचैंबर की दीन ही होने वाला है तो सूपर स्टार्स तो वहीं पर रहने वाले इसलिए डाउड डाउड व्ली इन्हें पहले से इसे टेप कर लिया है बट अब बात कर लिजा अपने नेक्ष्ट न लाश ठिक के बारे में कि अखिरका रोम डेस एंड गोले बार के मैच में हमें क्या कुस देखने को मिलने वाला है सो जैसा कि इस मैच के लिए फैस काफरी जादा एकसेटओ है और रोम डेस ने कहाँ है कि वो गोल बर को स्कॉस करने वाले सो जो काम गोल्डबर्ग उतने टाइम से करते वे आ रहे थे रोमरी डेस वो कर पाएंगे या फिर नहीं फैस वही जानने के लिए एकसाटेड है पसे बिकॉज आप सब जानते हैं रोमरी डेस का भी बिल्कुल अलगी लेवल चल रहा है वो हर मैने एक नएक रिकॉर्ड बनाते जा रहे तो क्या पता जब WWE के ये ब्लैन नहीं है कि गोल्ड बर्क गैं रोमरी डेस की फूट कंटिनू रहे तो WWE यहाँ पर-ज़रूर से विक्टरी देना चाहेगी रोमरी डेस को और उनके achievement list में इस change को भी add करना चाहेगी कि रोमरी डेंस ने clean हराया था गोल्ड बर्क को अब वो इस cause करकर भी हरा सकते गोल्ड बर्क को या फिर हो सकता एक अच्छा खासा match दे इसके बाद जो दूसरी चीग हमें देखने को मिल सकती है वो है कि हमें उसोस help करते वे दिखे रोमरी डेंस को उनकी title retain करने में जैसा कि रोयल डेबल के पेपर व्यू में तो उसोस रिंग साइट से बैंट थे इसलिए उन्होंने वहाँ पर अपनी interference नहीं की लेकिन एलमनेसन चैंबर के पेपर व्यू में ऐसा कुछ भी नहीं रहने वाला और डावड़ डेबली या भी काफ़ दा कम इन्वाल्व कर रही है उसोस को रोमरी डेंस के साथ तो हो सकता है जब उसोस साओधी रुबिया जाने वाले अपने match के लिए उसोस के बारे में कोई सोच नहीं रहा है देन हमें उसोस अपने interference करते वी दिख जाए गोल्बर्ग एंड रोमरी डेंस के match में जहाँ पर वो रोमरी डेंस की मदद करे टाटल रिटेन करने में तो ये थिंग भी आपने देखने को मिल सकती इसके बाद बात कीज़े अपने तीसरे ठिंग के बारे में तो वो कुछ और नहीं वो ये है कि हमें ब्रॉक लेजनर हरवाते वी दिखे रोमरी डेंस को उनकी युनिवर्सल चैंपिसिप जैसा कि आसम को पता ही है इसके बाद हो सकता है गोल्ड बर्ग का अलग मैच हमें देखने को मिले रसल मेलिया में युनिवर्सल चैंपिसिप के लिए और रोमरी वर्सस ब्रॉक का हमें डव डव्ली ए जैंपिसिप मैच देखने को मिले सो लेट से कि क्या गोल्ड बर्ग इस बार हमें सौप करते है साथ अरबया के पेपर व्यूव विकाज इस बार उनके चांसेश थोड़े कम लग रहे सो गाई यही वो पॉसिबली तीन चीज़े जो कि हमें लेकिन आप सब मुझे यह कॉमेंट करकर जबूर से बताना अब जब लेकिन आपको क्या लगता है अलमिशन चैंबर पेपर व्यू से एस उनिवर्सल चैंपियन कौन बाहर निकलने वाला है रोमरी रेकिन या फिर गोल्ड बर्ग इसके लावा अगर वीडियो पसंद आएगो तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिये और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके बगल वाले वेलेकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिये तो मिलते हैं अगली वीडियो में